Saharanpur से कांग्रेस उम्मीदवार इमरान Masood को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। देवबंद कोर्ट ने Masood को आज चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। इमरान Masood पर Modi के खिलाफ भड़काऊ भाषण देने का आरोप है। कल रात Masood को गिरफ्तार किया गया था। इस बीच आपको बता दें चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा गया है इमरान Masood को। देवबंद कोर्ट ने ये न्यायिक हिरासत की सजा का ऐलान किया है। इस बीच आपको हम बता दें Masood पर भड़काऊ भाषण देने का आरोप है। कल देर रात उनकी गिरफ्तारी हुई थी और Saharanpur में उनकी गिरफ्तारी के दौरान तमाम तरह के इंतजामात सुरक्षा के लिहाज से किए गए थे। अभी जो तस्वीरें आप देख रहे हैं वो जब पेशी के लिए ले जाए जा रहे थे उस दौरान की है, जब उन्हें कोर्ट में ले जाया गया। लेकिन अभी आपको हम बता दें कि इमरान Masood अभी भी अपने बयान पर कायम है। देवबंद कोर्ट ने Masood को जेल भेज दिया है। इस बीच आपको साथ ये भी जानकारी देते चलें कि BJP इलेक्शन कमीशन के दफ्तर पहुंची है और इमरान Masood पर सख्त कार्रवाई की बात कही गई है। साथ ही साथ इमरान के अलावा कांग्रेस पर भी सख्त कार्रवाई इस मामले में हो, ये कहा जा रहा है। महंगा पड़ा है भड़काऊ बयान। चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेजे गए हैं इमरान Masood. और आपको बता दें दस अप्रैल को चुनाव होने हैं Saharanpur में। ऐसे में बड़ी चुनौती है कांग्रेस के लिए Saharanpur की उम्मीदवारी को लेकर, क्योंकि जो उम्मीदवार हैं खुद इमरान Masood वो चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेजे गए हैं। ऐसे में क्या इमरान Masood की उम्मीदवारी को लेकर भी कोई फैसला कांग्रेस कर सकती है? तमाम तरह के घटनाक्रम, तमाम तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं, जिसका जवाब उम्मीद है कि देर शाम सामने आ जाएंगे। बचाव में उतर गई है पूरी तरह से कांग्रेस। कांग्रेस ये कह रही है कि ये बयान उस वक्त दिया गया था जब समाजवादी पार्टी में थे इमरान Masood. और ये जो घटनाक्रम इस वक्त हो रहा है, ऐसे में ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि इमरान Masood ने ऐसा कौन सा बयान दिया था, ऐसा कौन सा भड़काऊ भाषण दिया था जिसको लेकर पूरा विवाद गहरा है। आइए सुनिए वो बयान।
बाजी करने को कोई कुछ ही कर ले, नरेंद्र Modi से कौन लड़ेगा? इमरान हम लड़ेंगे, जो ठोक के जवाब देना जाने को Modi को ठोक के। वो गुजरात समझ रहा, चार परसेंट मुसलमान है गुजरात में, यहाँ बयालीस परसेंट मुसलमान है, यहाँ गुजरात बना देगा, रोटी काट देंगे छुट्टी छुट्टी।
तो Modi की बोटी बोटी काटने की बात कह रहे हैं। इस मामले में इमरान Masood की गिरफ्तारी कल देर रात हुई, आज उनकी कोर्ट में पेशी हुई है। चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में उन्हें भेजा गया है, लेकिन पूरी की पूरी कांग्रेस उनके बचाव में है। यू पी के Saharanpur से कांग्रेस उम्मीदवार इमरान Masood को Modi पर भड़काऊ भाषण देना महंगा पड़ रहा है। देवबंद कोर्ट ने उन्हें चौदह दिन के लिए न्यायिक हिरासत में जेल से भेज दिया है, लेकिन Masood के बचाव में कांग्रेस है। अठारह सितंबर दो हजार तेरह की यह घटना बताई जा रही है। भाषण वाली Masood की सी डी और देश में आचार संहिता पांच मार्च को लागू हुई है, ये दलील दी गई है कांग्रेस की तरफ से। सी डी में Masood के साथ मौजूद शख्स की मौत हो चुकी है, ये कहा जा रहा है। एस पी सरकार ने परेशान करने के लिए गिरफ्तारी करवाई है, इस तरह के इल्जाम कांग्रेस लगा रही है। तो अठारह सितंबर दो हज़ार तेरह की ये सी डी है जो भाषण सुनाई दे रहा है इमरान Masood का। लेकिन फिलहाल जिस तरह से पूरा मामला सामने आया है, जिस तरह का भड़काऊ भाषण इमरान Masood का सामने आया है, अभी बैकफुट पर जरूर इस पूरे मामले में कांग्रेस नजर आ रही है।